A very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल अचीवर्स में। मैं हूं श्वेता और आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी 26 ऑफ February 2021 के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस को एंड इसके साथ साथ हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। सो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड अच्छा लगे तो क्या करना है आप लोग को, लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करना है। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड जो हमारे चैनल पे नए हैं वो जल्द से आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को टैप करें ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन जो है इजीली मिल सके। ऑलराइट, नाउ आते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। आज का पहला क्वेश्चन है, देखिए, हाल ही में किस देश को पहला मुफ्त कोवैक्स वैक्सीन मिला है? Which country has received the first free Covax vaccine recently? कौन सा कंट्री है जिसे फ्री में कोवैक्सीन, कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन जो है कोवैक्सीन दिया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा घाना। घाना जो वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है ये, आ, इसे आ, पहला मुफ्त कोवैक्स वैक्सीन मिला है। ओके, और किस कंपनी के द्वारा दिया गया है? यहाँ देखिए दिया गया है, पश्चिम अफ्रीकी देश घाना जो है कोवैक्स वैक्सीन साझाकरण पहल के माध्यम से कोरोना वायरस प्राप्त करने वाला देश का पहला, सॉरी पूरी दुनिया का पहला देश बन गया है। और इसे एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा विकसित किया गया and Serum Institute of India के द्वारा विकसित किया गया वैक्सीन दिया गया है। इसकी लगभग छः लाख खुराक जो है इसे प्रोवाइड किया गया है घाना को। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है, आप लोग बता सकते हैं सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा जो वैक्सीन तैयार किया गया है उसका नेम क्या है? चलिए बताइए आप कमेंट सेक्शन में। ओके, नाउ देखिए घाना के बारे में बात करें तो इसका कैपिटल क्या है? घाना का कैपिटल एक्रा है, राइट। एंड इसकी करेंसी जो है घानेनियन केडी है, राइट। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने संपर्क रहित टिकट पेश किया है? Which state और union territory recently introduced contactless tickets? इसका राइट आंसर होगा दिल्ली। ठीक है, दिल्ली जो है ये यहाँ संपर्क रहित यानी कॉन्टैक्टलेस, बिना कॉन्टैक्ट किए हुए ही टिकट जो है मिल जाएगा। ठीक है, तो ये दिल्ली में किया गया है। दिल्ली सरकार ने अपनी स्थापना के बाद पहली बार अपनी सभी दिल्ली परिवहन निगम बसों में जो है महत्वाकांक्षी संपर्क रहित टिकटिंग सेवा का विस्तार किया है। ओके, वहाँ के दिल्ली परिवहन निगम के द्वारा जो है ये कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्टलेस यानी बिना कॉन्टेक्ट किए टिकट प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, और यह योजना जो है भौतिक मानव संपर्क को कम करने के उद्देश्य से, यानी ह्यूमन के फिजिकल जो कांटेक्ट होते हैं उसको कम करने के उद्देश्य से कोविड नाइन्टीन के टाइम पे ये किया गया है। ओके, नाउ देखिए दिल्ली के बारे में इसकी फॉर्मेशन की गई थी as a union territory in 1956 में, 1956 में इसे यूनियन टेरिटरी का स्टेटस दिया गया था and as a national capital इसे नेशनल कैपिटल बनाया गया था उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, 1992 में। एंड इसका कैपिटल क्या है? न्यू दिल्ली। टोटल डिस्ट्रिक्ट जो है दिल्ली में ये टोटल 11 डिस्ट्रिक्ट है। लेफ्टिनेंट गवर्नर है अनिल बैजाल एंड अरविंद केजरीवाल जो है यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। ओके, मनीष सिसोदिया यहाँ के डिप्टी सीएम हैं। एंड एरिया वाइज रैंक तो थर्टी फर्स्ट है दिल्ली का। यहाँ देखिए मैप पे उत्तर प्रदेश से अपना बाउंड्री शेयर करता है एंड हरियाणा से, ठीक है, हरियाणा ये तो इसका तीन पार्ट जो है ये हरियाणा से शेयर करता है और इधर देखिए यूपी से शेयर करता है। नाउ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य द्वारा छः महीने के लिए पूरे राज्य को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है? Recently which state has declared the entire state as disturbed area for six months? तो इसका राइट आंसर होगा असम, ठीक है। असम में जो है अभी असम का इंटायर स्टेट जो है, असम का होल रीजन जो है डिस्टर्ब्ड एरिया के रूप में घोषित किया गया है फॉर सिक्स मंथ, ठीक है। छः महीने के लिए पूरे राज्य को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है यहाँ के गवर्नमेंट के द्वारा, और ऐसा ये पहली बार नहीं है, असम में ये होते रहा है। ओके, असम के राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। इन्होंने 27 फरवरी से जो है ये छः महीने के लिए पूरे राज्य को शांत क्षेत्र घोषित किया है। ये 27 फरवरी से इम्प्लीमेंट होगा। और यहाँ सशस्त्र बल अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे की धारा तीन में प्रदत्त शक्तियों के तहत असम को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है। ये 1958 की धारा तीन में ये इसके शक्तियों के तहत जो है यहाँ अशांत क्षेत्र घोषित किया गया है। ना हम लोग देखते हैं असम के बारे में। कैपिटल दिसपुर है, लार्जेस्ट सिटी असम का गुवाहाटी। टोटल 33 डिस्ट्रिक्ट है असम में एंड एरिया वाइज रैंक देखिए फिफ्टींथ नंबर पे है and sixteenth according to population. Sarbananda Sonowal यहाँ के सीएम हो गए। नेशनल पार्क देखिए, नेशनल पार्क हो गया Dibru Saikhowa national park, Kaziranga national park जो कि हमारा World Heritage site है, इंडिया का विश्व धरोहर स्थल में शामिल है as a natural site. Manas national park हो गया, ये भी ये भी नेचुरल साइट, ये भी वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल है एंड ओरंग नेशनल पार्क। तो ये जो है दोनों नेशनल पार्क को 1985 में, 1985 में एज अ नेचुरल साइट की कैटेगरी में वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया था, ठीक है।
And yes, Kaziranga national park जो है, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये किस चीज़ के लिए फेमस है? तो ये वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है। ओके, आप लोग जानते होंगे एक सिंह का, अ, गैंडा के लिए ये जाना जाता है Kaziranga national park. All right, now यहाँ देखिए मैप पे असम कितने राज्यों से अपना बाउंड्री शेयर करता है, नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है। और ये जो है, अ, देखिए, अ, अरुणाचल प्रदेश हो गया, अ, नागालैंड हो गया, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा एंड इधर मेघालय और वेस्ट बंगाल। ठीक है, तो ये जो है नॉर्थ ईस्ट का ये राज्य जो है असम, ये सबसे ज़्यादा आई थिंक बाउंड्री शेयर करता है। सेवन स्टेट, सात राज्यों से जो है अपना बाउंड्री शेयर करता है। ओके, और एक इंटरनेशनल बाउंड्री इधर भूटान से शेयर हो रहा है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, हाल ही में किस भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के पूर्व अध्यक्ष और वाणिज्य सचिव का निधन हो गया है? Recently the former chairman and commerce secretary of which telecom regulatory authority of India has passed away. तो इसका राइट आंसर होगा राहुल खुल्लर। राहुल खुल्लर जो थे ये फॉर्मर चेयरमैन थे एंड कॉमर्स सेक्रेटरी थे किस कंपनी के? Telecom regulatory authority of India के। ठीक है, ये पूर्व अध्यक्ष और वाणिज्य सचिव रह चुके हैं राहुल खुल्लर, जिनका अभी रिसेंटली डेथ हो गया है। ठीक है, ऑबिचुरी का क्वेश्चन था। ये देखिए राहुल खुल्लर हैं, ये 1975 बैच के आईएएस अधिकारी रह चुके हैं, जिन्होंने प्रधान 1985 में प्रधानमंत्री कार्यालय में भी इन्होंने काम किया है उप सचिव के रूप में, और 2009 में इन्हें वाणिज्य सचिव नियुक्त किया गया था। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में एस्सार पावर लिमिटेड ने किस राज्य में 90 मेगावाट का सौर संयंत्र स्थापित करने की घोषणा किया है? Recently Essar Power Limited has announced to set up a 90 megawatt solar plant in which state? तो ये जो एस्सार पावर लिमिटेड है ये रिसेंटली अनाउंस किया है एमपी में, मध्य प्रदेश में सोलर पावर सोलर प्लांट सेटअप करने की, 90 मेगावाट के सोलर प्लांट सेटअप करने की घोषणा किया गया है एस्सार पावर लिमिटेड के द्वारा मध्य प्रदेश में। ओके, एस्सार ग्लोबल फंड की निवेश करने वाली कंपनी एस्सार पावर लिमिटेड के बोर्ड ने संयंत्र के लिए 300 करोड़ के निवेश को मंजूरी दी है। ठीक है, 300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा यहाँ for solar power plant in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh capital Bhopal, largest city also सॉरी कैपिटल भोपाल हो गया एंड लार्जेस्ट सिटी इंदौर है। ओके, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल एंड शिवराज सिंह चौहान यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। Area wise rank second number पे है, दूसरा सबसे बड़ा राज्य है भारत का। पॉपुलेशन फिफ्थ नंबर पे है according to population. And national park देख लीजिए, नेशनल पार्क यहाँ दिया गया है। बांधवगढ़ नेशनल पार्क हो गया, Kanha national park, Madhav Mandla, Van Vihar, Panna, Pench, Sanjay, Satpura, ये सारा नेशनल पार्क जो है, सारा नेशनल पार्क दिया गया मध्य प्रदेश का। आपको सारे का नेम याद रखना है, जो इम्पोर्टेंट है वो भी याद रखना है, कब कौन सा पूछ दे। तो ये सारा नेशनल पार्क जो है ये मध्य प्रदेश का है। जो मध्य प्रदेश का जो सीमा जो है वो साझा करता है, ये देखिए उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ हो गया, महाराष्ट्र, गुजरात एंड राजस्थान, इन पांच राज्यों से जो है शेयर होता है। नाउ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य के द्वारा अल्पाइन पौधे की नई प्रजाति की खोज की गई है? Recently which state has discovered a new species of alpine plant. तो ये अल्पाइन प्लांट जो है ये अल्पाइन पौधे की नई प्रजाति की खोज की गई है अरुणाचल प्रदेश में। ओके, अरुणाचल प्रदेश का तवांग जो डिस्ट्रिक्ट है, इस पर्टिकुलर रीजन में, तवांग जिले में अल्पाइन पौधे की नई प्रजाति खोज की गई है। देश के तीन संस्थानों के वैज्ञानिकों के समूह के द्वारा ये खोज किया गया है। ओके, और यह नई प्रजाति जो है अल्पाइन प्लांट का, ये हिमालयन सूरजमुखी, हिमालयन जो सनफ्लावर है उसके आ, उसके फैमिली के कैटेगरी से ये संबंधित है। ठीक है, उसी से ये रिलेटेड है। और ये प्रजातियों की खोज जो है बायोडाइवर Biodiversitas journal of biological diversity में प्रकाशित हुई थी और इसे जो है न्यू नेम दिया गया है क्रेम क्रेमनोथोडियम इंडिकम। ठीक है, इसका नेम दिया गया है क्रेमनोथोडियम इंडिकम। ओके, अल्पाइन प्लांट के न्यू स्पीसीज जिसकी खोज की गई है इसका ये नेम दिया गया है और आमतौर पर इसे जुलाई से अगस्त तक इसमें फूल आते हैं। ओके, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में। यूनियन टेरिटरी का स्टेटस इससे दिया गया था। ये पहले यूनियन टेरिटरी था, ठीक है, यूटी था पहले। इसे 21 जनवरी 1972, 1972 में इसे स्टेटस दिया गया था as a UT. And in 1987, 1987 में इसे स्टेट स्टेट का, राज्य का दर्जा दिया गया। कैपिटल इसका ईटानगर है and largest city also Itanagar. Total district twenty five है अरुणाचल प्रदेश में, टोटल 25 डिस्ट्रिक्ट हैं। गवर्नर बी डी मिश्रा हो गए एंड पेमा खांडू यहाँ की यहाँ के सीएम है। ओके, यहाँ देखिए Namdapha national park, Mouling national park हो गया आपका अरुणाचल प्रदेश का Namdapha and Mouling national park. और ये जो है दो राज्यों से अपना बाउंड्री शेयर करता है, दैट इज देखिए आसाम एंड नागालैंड। ठीक है, ये दो राज्यों से आसाम का सीमा जो है साझा होता है और इंटरनेशनल बाउंड्री भूटान से शेयर होता है और इधर देखिए चाइना का है।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के द्वारा ग्रीन पास लॉन्च किया गया है? Which country has recently launched green pass? तो इसका राइट आंसर होगा इजराइल। इजराइल में जो है ग्रीन पास लॉन्च किया गया है, ठीक है। ग्रीन पास क्या है? ग्रीन पास जो है जो भी इजराइल में जो भी कोरोना वायरस, जैसे कोरोना वायरस का जो टीका जिसे लग चुका है या फिर जो कोविड से ठीक हो चुके हैं उनको ये ग्रीन पास दिया जाएगा, ठीक है। ग्रीन पास प्रणाली जो है ये शुरू की गई है उन लोगों के लिए। तो वैसे लोग जिनको टीकाकरण हो चुका है या फिर जो ठीक हो चुके हैं कोविड से, तो उन लोगों को सार्वजनिक सुविधाएं का इस्तेमाल करने की अनुमति दिया जाएगा ग्रीन पास के थ्रू, ठीक है। उनको ग्रीन पास मिल जाएगा जिससे वे सार्वजनिक सुविधा जैसे जिम हो गया, स्विमिंग पूल, होटल, मनोरंजन स्थल या फिर खेल कार्यक्रमों में प्रवेश की अनुमति मिल सकती है। ग्रीन पास उनको मिल जाएगा। ये ग्रीन पास जो है उन्हें क्यू आर कोड या फिर प्रिंट आउट के रूप में ग्रीन पास प्रमाण पत्र मिलेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ग्रीन पास ये जो प्रणाली है ग्रीन पास किसके, किस कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है? That is Israel. Israel जिसका कैपिटल क्या है? Jerusalem, largest city also Jerusalem and official language है हेब्रू, ओके। और इजराइल के प्राइम मिनिस्टर कौन है? Benjamin Netanyahu, right. Next question देखिए, केंद्र सरकार ने भारतीय शहरों के लिए एक डिजिटल बुनियादी ढांचा बनाने के उद्देश्य से लिखित में लिखित में से किस मिशन का शुभारंभ किया है? केंद्र सरकार को के द्वारा जो है भारतीय शहरों को डिजिटल बुनियादी ढांचा बनाने के लिए इस उद्देश्य से जो है किस मिशन का शुरुआत किया गया है? Which of the following mission has been launched by the central government with the objective objective of creating a digital infrastructure for Indian cities? तो इसका राइट आंसर होगा इस मिशन का राष्ट्रीय शहरी डिजिटल मिशन, ठीक है। राष्ट्रीय शहरी डिजिटल मिशन जो है यह केंद्र सरकार के द्वारा इसे स्टार्ट लॉन्च किया गया है। किस लिए लॉन्च किया गया है? भारतीय शहरों के लिए एक डिजिटल बुनियादी ढांचा बनाने के लिए, ठीक है। National urban digital mission, English में देखिए national urban digital mission N U D M. केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के अनुसार जो है चरण 2022 तक देश के सभी कस्बों और शहरों में एक पारिस्थितिकी तंत्र संचालित और शहरी शासन के लिए नागरिक केंद्रित दृष्टिकोण और वर्ष 2022 तक शहरों में सेवा वितरण को संस्थागत रूप देगा, ठीक है। ये मेन रूप मेनली ये शहरों के लिए है, कस्बों और शहरों के लिए है, जो डिजिटल बनाने के लिए ये किया गया है, इस मिशन की शुरुआत किया गया है, ठीक है, केंद्र सरकार के द्वारा। मिशन का नेम याद रखिएगा, राष्ट्रीय शहरी डिजिटल मिशन। नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का दूसरा चरण केंद्र सरकार ने कब से शुरू करने की घोषणा की है? When has the central government announced to start the second phase of vaccination, uh, vaccine of COVID-19? तो देखिए कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन जो है ये स्टार्ट किया गया था सिक्सटीन जनवरी से, ठीक है, सिक्सटीन जनवरी से फर्स्ट फेज इसका स्टार्ट किया गया था, राइट। नाउ इसका फर्स्ट फेज कंप्लीट हो चुका है, तो सेकेंड फेज जो है इसकी शुरुआत कब से की जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ये अनाउंस किया गया है एक मार्च से, ठीक है, एक मार्च से इसका कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का सेकेंड फेज स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट फेज में क्या था, फर्स्ट फेज में था कि जो फ्रंट लाइन वर्कर हैं, जो फ्रंट लाइन वर्कर यानी जो पब्लिक एसेंशियल सर्विस प्रोवाइड करते हैं, राइट, जैसे डॉक्टर हो गए, पुलिसकर्मी हो गए, एम्प्लॉय हो गए, स्टाफ हो गई, ये सारे लोगों को था कि फर्स्ट फेज में वैक्सीनेट किया जाएगा। Now in second phase, second phase में वैसे लोगों को वैक्सीन दिया जाएगा जो जिनकी आयु साठ वर्ष से एबव है, ठीक है, इस सेकेंड फेज में इन लोगों को वैक्सीनेट किया जाएगा, ऑलराइट, और इसकी शुरुआत जो है एक मार्च से की जाएगी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में पुदुचेरी में विभिन्न विकासात्मक पहलों का उद्घाटन और शिलान्यास किसके द्वारा किया गया है? Recently by which inauguration and foundation stone of various development, developmental initiatives have been inaugurated in Puducherry. Puducherry में जो है बहुत सारे इनिशिएटिव को इनॉग्रेशन किया गया है, उसका शिलान्यास किया गया है, तो ये किया गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा, ठीक है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है पुडुचेरी में ये सारे बहुत सारे इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है और इसे इसकी शिलान्यास की गई है। पच्चीस फरवरी को पुडुचेरी और तमिलनाडु का दौरा किया गया प्रधानमंत्री के द्वारा और पुडुचेरी में जो है विभिन्न विकासात्मक पहलों का उद्घाटन और शिलान्यास किया गया। उन्होंने रुपए से अधिक की विभिन्न बुनियादी ढांचा परियोजना परियोजनाओं की आधारशिला भी रखी है, ठीक है। तो ये पुडुचेरी के बारे में था। पुडुचेरी आप लोगों को पता होगा, पुडुचेरी में अभी राष्ट्रपति शासन लागू है क्योंकि वहाँ की सरकार जो है अभी मेजोरिटी ना मिलने के कारण गिर गई थी, राइट। तो वहाँ जो है अभी प्रेसिडेंस प्रेसिडेंट रूल लागू किया गया है।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेनिम ब्रांड ने हाल ही में किस अभिनेत्री को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? Which actress has recently been made the global brand ambassador by Denim brand? Denim brand जो है ये एक, सॉरी, डेनिम ब्रांड के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? दीपिका पादुकोण को। ठीक है, याद रखिएगा दीपिका पादुकोण को डेनिम ब्रांड के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पुलिस में आ, महिला कमांडो स्क्वाड को शामिल करने वाला देश का चौथा राज्य निम्न में से कौन बना है? Which of the following became the fourth state in in the country to include a female commando squad in the police? इसका राइट आंसर होगा उत्तराखंड। उत्तराखंड चौथा स्टेट, चौथा राज्य बना है जहां पुलिस में महिला कमांडो स्क्वाड को शामिल किया गया है। ठीक है, उत्तराखंड पुलिस में महिला कमांडो का दस्ता जुड़ गया है। यहाँ उत्तराखंड ऐसा चौथा राज्य बना है और इससे पहले जो है नागालैंड, केरल, पश्चिम बंगाल में महिला कमांडो के दस्त, महिला कमांडो दस्ते पुलिस में शामिल किए जा चुके हैं। ठीक है, नाउ उत्तराखंड जो है चौथा राज्य है जहां पुलिस पुलिस में महिला कमांडो को जो है शामिल किया गया है। ओके, उत्तराखंड के सीएम कौन है, गवर्नर कौन है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Yuva Bharat the heroes of today नामक पुस्तक किसने लिखी है? Who wrote a book called Young India the heroes of today? Yes, ये पुस्तक का नेम है और ये पुस्तक जो है लिखा गया है देवीर सिंह भंडारी के द्वारा। ठीक है, शिवराज सिंह चौहान नहीं होगा, ये आ, गलत है। इसका राइट आंसर होगा देवीर सिंह भंडारी। ठीक है, बुक का क्या नेम है याद रखिएगा, Young India the heroes of today. Okay, next question, किस जिले को प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? Which district has been selected for the prime minister Kisan national award? तो ये अनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट को चुना गया है for prime minister Kisan national award. प्रधानमंत्री किसान राष्ट्रीय पुरस्कार पुरस्कार के लिए अनंतपुरम, अनंतपुरम जो है ये आंध्र प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, आंध्र प्रदेश में ये सिचुएटेड है अनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट, जिसे इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फूलों, सब्जियों और बागवानी का दो दिवसीय उत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? Where is the two day festival of flowers, vegetables and gardening organised? फूलों, सब्जियों और बागवानी का दो दिवसीय उत्सव जो है, दो दिनों तक चलने वाला उत्सव, ये आयोजित किया गया है वाराणसी में। ऑल राइट, वाराणसी में याद रखिएगा फूलों, सब्जियों और बागवानी का दो दिवसीय उत्सव जो है ऑर्गेनाइज किया गया। वाराणसी आप लोगों को पता होगा यूपी में है, ठीक है, यूपी का डिस्ट्रिक्ट है वाराणसी, जिसे काशी भी के, काशी के नाम से भी जाना जाता है वाराणसी को, ठीक है। तो यहाँ जो है यह फेस्टिवल जो है two day festival of flower and vegetable and gardening और ऑर्गेनाइज किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने बड़े होटलों का उद्योग सॉरी बड़े होटलों को उद्योग का दर्जा देने का फैसला किया है? Which state government has decided to give industry status to big hotels? Big hotels, बड़े होटल को जो है उद्योग का दर्जा, इंडस्ट्री का स्टेटस देने की फैसला जो है ये केरल गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है, ठीक है। केरल गवर्नमेंट के द्वारा ये डिसाइड किया गया है कि जो बड़े होटल हैं उनको उद्योग का दर्जा दिया जाएगा। Okay, now move to the question of the last day. Question क्या है? The central government aims to eliminate which disease by 2025? केंद्र सरकार का लक्ष्य 2025 तक किस बीमारी को खत्म करना है? तो इसका राइट आंसर होगा ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। टीबी को जो है 2025 तक एम रखा गया है कि इसे देश से खत्म करना है, ठीक है। इस बीमारी को 2025 तक केंद्र सरकार का लक्ष्य है कि इसे खत्म करना है। ओके, ट्यूबरकुलोसिस। ओके, इसका राइट आंसर सिर्फ एक क्वेश्चन ने दिया था, देखिए अंजलि कुमारी ने, ठीक है। और भी मैं क्वेश्चन पूछी थी उसका किसी ने आंसर नहीं दिया है, ये आप लोग से एक्सपेक्ट था, आप लोग आंसर तो करते हो नहीं, अपने मूड के अकॉर्डिंग हो, जब मन आता है करते हो, जब मन आता है नहीं करते हो, सो, कोई बात नहीं। नाउ मूव करते हैं question of the day, as your wish, जैसा आप चाहें। आज का क्वेश्चन है, देखिए मन हो तो कर लीजिएगा आंसर। क्वेश्चन है, निर्यात संगठन निर्यात संगठन फियो ने नए अध्यक्ष के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया है? Which of the following has been appointed by the export organisation FIEO as the new chairman? Option A Rahul Sachdeva, option B A Sakthivel, option C Anil Tyagi and option D Mohan Kumar. इसका राइट आंसर क्या है? आप लोग का मन हो तो कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। ऑल राइट, तो ये था आज का current affairs guys. I hope आप लोग को पसंद आया होगा, आप लोग को समझ आया होगा। Then please do like and share and video अच्छा लगा एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।